अस्सलामुअलैकुम। आज हम बहुत ही टेस्टी मज़ेदार से कानपुर के बहुत ही मशहूर हरी धनिया की चटनी वाले आलू बनाने जा रहे हैं। तो देखिए कैसे बनाते हैं हम। तो यहाँ पर हमने चटनी पीसने के लिए हरा धनिया ले लिया है, एक बंच हरा धनिया लिया है, ढेर सारी हरे धनिया का यूज़ करना है। और ये दो तीखी वाली हरी मिर्चें ले ली है बड़े साइज़ की, छोटा सा अदरक का टुकड़ा है, एक आधा नींबू है बड़े साइज़ का। और यहाँ पर हमने ये थोड़ा सा भुना ज़ीरा पाउडर, ये अमचूर का पाउडर और काला नमक लिया है। इसकी हम चटनी पीस के तैयार करेंगे। और ये पांच आलू बॉयल किए हुए ले लिए हैं, इनका हम छिलका उतार लेंगे। तो चटनी पीस लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया खूब ज़्यादा सी डालें तभी हमारी चटनी बढ़िया बनेगी और आलू भी उसी से मज़े के बनेंगे। हरे मिर्चें डाल देंगे, हरे मिर्चें आप बढ़ा भी सकते हैं। तो ये तीखी वाली मिर्चें हैं, दो ही डाली हमने। थोड़ा सा नींबू का रस डाल देंगे। अगर छोटा नींबू है तो आधा डाल दें पूरा और आधा बाद में यूज़ कर लेंगे। तो ये जो अमचूर का पाउडर है और काला नमक है वो भी हम डाल देंगे। तो ये अदरक का टुकड़ा है, इसको छोटा छोटा पहले काट देते हैं ताकि अच्छे से पिस जाए। और ये अमचूर का पाउडर और काला नमक भी इसमें यूज़ कर लेंगे और चटनी पीस के तैयार करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो चटनी हमारी पिस गई है। अब आलूओं को हम छोटे पीसेस में कट कर लेते हैं। अगर बेबी आलू आपके पास है, बेबी पोटैटोज़ जो होते हैं, तो आप उनसे बनाएं, बहुत ही मज़े का भी बनता है और देखने में बहुत अच्छा लगता है। तो इसमें हम छोटे पीस कर लेंगे जितने एक बाइट में खा सकते हो, तो अपने हिसाब से कट कर लें। और फिर इसमें हम हरा धनिया की जो चटनी हमने पीसी है वो ढेर सी मिलाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमने आलूओं को काट लिया। जो बड़े हैं उनके थोड़े ज़्यादा पीस कर लिए हैं इस तरीके से, देखिए, ताकि खाने में आसानी हो। और अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया। तो ज़्यादा सी हरा धनिया डालें, चटनी सॉरी, और थोड़ा सा भुना ज़ीरा पाउडर है ये, क्रश किया हुआ भुना ज़ीरा, और नींबू डालेंगे इसमें। पहले थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। मिक्स होने के बाद इसमें नींबू का रस डालेंगे। ये हमारा हरा धनिया के आलू बन के तैयार हो जाएंगे। बहुत ही मज़े के चटपटे से आलू।
तो ये बचा हुआ नींबू इसमें डाल देंगे और सर्व कर लेंगे इसको। तो अगर स्ट्रीट फ़ूड वाला आपको मज़ा लेना है, वैसे ही फील करना है तो इस तरीके के पत्तों में आप सर्व करें, बहुत ही मज़े का लगेगा देखने में भी और देखने में अच्छा लगेगा और खाने में मज़े का तो होएगा ही। तो बस इस तरीके से सर्व करें और टूथपिक लगा दें इसके ऊपर, जिसके आगे आप सर्व करेंगे बहुत ही खुश हो जाएगा वो। तो रमज़ान आ रहा है, उसमें इस तरीके की चटपटी रेसिपी बहुत ही अच्छी लगती है। तो हमारी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा आप लोग। अगर पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह ऐसी एक मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम।